हेलो दोस्तों, गुड आफ्टरनून। स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग Bihar Police Constable एग्जाम 2024 के शिफ्ट में पूछा सकने वाले most important GK GS, current affairs, miscellaneous व Bihar special के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, ये सारे क्वेश्चन हमारे आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। प्रश्नों के सभी टॉपिक्स, प्रश्नों के लेवल व प्रश्नों के ट्रेंड्स, इसके अलावा दोस्तों आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के प्रश्नों को पूरी तरह से एनालाइज करके बनाया गया एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें। क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि Bihar Police Constable एग्जाम 2024 में आप लोग GK GS, miscellaneous, current affairs व Bihar special के टॉपिक से अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। ध्यान रखें दोस्तों, आपके एग्जाम में आपका पूरा जीके यानी कि हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, आपका पूरा मिससेलेनियस यानी विविध का चैप्टर, पूरा आपका जीएस यानी कि जनरल साइंस, करंट अफेयर्स व Bihar special, इन सभी टॉपिक्स का अच्छा खासा वेटेज है। 75 क्वेश्चंस आपके इन सभी टॉपिक से पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, नीति निदेशक तत्व यानी कि डीपीएसपी का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है। पॉलिटी से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल आपके टेन में है, आपके लेवल में है। क्वेश्चन है हमारा, नीति निदेशक तत्व यानी कि डीपीएसपी का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है। करेक्ट आंसर होगा आयरलैंड के संविधान से। अब चूंकि दोस्तों पॉलिटी से हमारा क्वेश्चन आया हुआ है, टॉपिक से हमारा भारतीय संविधान के विदेशी स्रोत, जो कि आपका सुपर टॉपिक है, ट्रेंडिंग टॉपिक है, कंटिन्यू आपके एग्जाम्स में इस टॉपिक से क्वेश्चंस बनते हैं। तो दोस्तों, इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चंस निकलते हैं सभी प्रश्नों को हम लोग यहाँ पे पूरी तरह से कवर करेंगे। यही हमारे प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी है दोस्तों कि जिस भी टॉपिक्स को हम लोग उठाएंगे उस टॉपिक्स के अधिकांश प्रश्नों को पूरे एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ वहीं पे कवर करेंगे। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आप लोग सारे फैक्ट सिलेक्टेड रखे गए हैं। पॉइंट हमारा, भारतीय संविधान में वर्णित विभिन्न प्रावधान निम्न देशों के संविधान से लिए गए हैं। सबसे पहले देखेंगे हम लोग ब्रिटेन के संविधान से, तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, पहला पॉइंट है संसदीय शासन प्रणाली, मोस्ट इंपॉर्टेंट, विधि का शासन, मंत्रिमंडलीय प्रणाली, एकल नागरिकता, द्विसदनीय प्रणाली, विधायी प्रक्रिया और संसदीय विशेषाधिकार इत्यादि चीजें दोस्तों ब्रिटेन के संविधान से लिए गए हैं। एक एक फैक्ट आपके एग्जाम के लिए सिलेक्टेड है, ध्यान दीजिएगा। अमेरिका के संविधान से देखेंगे क्या क्या लिया गया है, तो उद्देशिका का विचार, न्यायिक पुनर्विलोकन मोस्ट इंपॉर्टेंट, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, मूल अधिकार मोस्ट इंपॉर्टेंट है ही, आप लोग जानते हैं, उपराष्ट्रपति का पद, राष्ट्रपति पर महाभियोग और उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाए जाने के उपबंध आदि चीजें अमेरिका के संविधान से ली गई हैं। आयरलैंड के संविधान से देखेंगे दोस्तों तो नीति निदेशक तत्व मोस्ट इंपॉर्टेंट, राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति, राज्यसभा में कुछ सदस्यों का नामांकन, ये सारी चीजें आयरलैंड के संविधान से ली गई हैं। कनाडा के संविधान से देखेंगे तो संघीय व्यवस्था, राष्ट्रपति द्वारा राज्यपालों की नियुक्ति, उच्चतम न्यायालय एवं का परामर्शी न्याय निर्णयन, अवशिष्ट शक्तियों का केंद्र में निहित होना, ये चीजें यानी कि ये प्रावधान कनाडा के संविधान से लिए गए हैं। आगे बढ़ेंगे, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से देखेंगे दोस्तों तो संसद के दोनों सदनों की संयुक्त जो बैठक कराई जाती है। इसके अलावा देश का की भाषा, व्यापार वाणिज्य और समागम की स्वतंत्रता तथा समवर्ती सूची मोस्ट इंपॉर्टेंट की व्यवस्था ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम्स के लिए यहाँ से फैक्ट निकलते हैं, ध्यान देंगे आप लोग। जापान के संविधान से देखेंगे दोस्तों तो विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया एक प्रावधान ध्यान रखेंगे। दक्षिण अफ्रीका के संविधान से संविधान संशोधन की व्यवस्था मोस्ट इंपॉर्टेंट तथा राज्यसभा के कुछ सदस्यों सदस्यों का निर्वाचन प्रावधान आदि चीजें दोस्तों दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया है। रूस यानी पूर्व सोवियत संघ के संविधान से देखेंगे तो मूल कर्तव्य आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसके बाद में जो प्रस्तावना में शब्द जुड़े गए हैं सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक, ये सारी चीजें दोस्तों रूस यानी कि पूर्व सोवियत संघ के संविधान से लिए गए हैं। पूरी तरह से दोस्तों आप क्लियर रहेंगे हर फैक्ट से। थोड़ा सा पीडीएफ के बारे में यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों, पुनः हम लोग क्वेश्चन की ओर चलेंगे, ध्यान देंगे आप लोग। चार पीडीएफ हमारा लगा हुआ है, लेकिन हम लोग सबसे पहले बात कर लेते हैं बिहार एसएससी और Bihar Police Constable के दोस्तों कंबाइंड पीडीएफ के बारे में, जिसका नया वर्जन पूरी तरह से रेडी किया गया है और ये पीडीएफ अभ्यर्थियों को दिए जा रहे हैं। पेड फीस सौ रुपये है दोस्तों। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है, जहां पर आप जुड़कर पीडीएफ ले सकते हैं। बिल्कुल सक्सेस पीडीएफ है। इसमें आपका दोस्तों पूरा जीके का पोर्शन आएगा, यानी हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पूरा आपका मिससेलेनियस यानी विविध का चैप्टर आएगा, पूरा आपका जीएस यानी कि जनरल साइंस आएगा, पूरा करंट आएगा और पूरा Bihar special आएगा। सेकंड पीडीएफ जो हमारे द्वारा अभ्यर्थियों को दिया जा रहा है, ये यूपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम 2024 का नया वर्जन है, जो कि पूरी तरह से रेडी किया गया। थर्टी थ्री पीडीएफ में इनके पाठ्यक्रम को कवर किया गया। हंड्रेड रुपीज़ इसकी भी पेड फीस रखी गई। आरपीएफ का भी दोस्तों पूरी तरह से रेडी है हमारा पीडीएफ, हंड्रेड रुपीज़ इसकी भी पेड फीस रखी गई और एसएससी वाले एग्जाम्स भी रेडी कर दिया गया, हंड्रेड रुपीज़ इसकी भी पेड फीस रखी गई। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ पर दिया था? तो सारनाथ में दिया था। बौद्ध धर्म आपका दोस्तों मोस्ट क्वेश्चन है, आपका सुपर टॉपिक है, ट्रेंडिंग टॉपिक है। Bihar special से बहुत सारे फैक्ट इसमें आपके जुड़ जाते हैं, आप लोग जानते होंगे। तो दोस्तों क्वेश्चन आपके सामने, सीट आपकी लगी हुई, सब कुछ पूरी तरह से इस टॉपिक से जितने भी फैक्ट निकलते हैं पूरी तरह से कवर है। इसी में से आपके एग्जाम्स में क्वेश्चंस बनते रहते हैं और कंटिन्यू रिपीट होते रहते हैं। तो चलिए इस टॉपिक को हम लोग पूरी तरह से कवर करते हैं। क्वेश्चन है हमारा, महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ पर दिया था? करेक्ट आंसर होगा सारनाथ में। अब एक एक पॉइंट आप लोग देखेंगे। पहला पॉइंट है, गौतम बुद्ध का जन्म कपिलवस्तु के निकट लुम्बिनी में पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट है, गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। अगला पॉइंट, उनतीस वर्ष की अवस्था में इन्होंने गृह त्याग किया, जिसे बौद्ध ग्रंथों में महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया, जिसे धर्मचक्र प्रवर्तन कहा जाता है। नेक्स्ट, महात्मा बुद्ध ने अपना उपदेश पाली भाषा में दिया था, भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट, महात्मा बुद्ध ने मल्ल गणराज्य की राजधानी कुशीनारा में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अस्सी वर्ष की अवस्था में शरीर त्याग दिया, जिसे बौद्ध ग्रंथों में महापरिनिर्वाण कहा जाता है। हर फैक्ट से आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। आगे बढ़िएगा दोस्तों, अब बौद्ध धर्म की चार महासंगीतियां हैं जहां से डायरेक्टली क्वेश्चंस बनते हैं, आप लोग जानते हैं, इनको आप लोग पूरी तरह से कवर करेंगे। तो बौद्ध धर्म की चार महासंगीतियों का आयोजन, बात करें प्रथम बौद्ध संगीति की तो इसका आयोजन चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कहाँ पे, राजगृह में, किसके शासनकाल में, तो अजातशत्रु के शासनकाल में किया गया था। नेक्स्ट है दोस्तों द्वितीय बौद्ध संगीति के आयोजन के बारे में बात की जाए तो तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में कहाँ पे, वैशाली में, किसके शासनकाल में, तो कालाशोक के शासनकाल में किया गया था। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन दोस्तों दो सौ सैंतालीस ईसा पूर्व में पाटलपुत्र में सम्राट अशोक के शासनकाल में हुआ था। और चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन ईसा की प्रथम शताब्दी में कुंडल वन में कनिष्क के शासनकाल में किया गया था। पूरी तरह से हर फैक्ट से आप लोग प्रिपेयर रहेंगे। थोड़ा सा नोट देखिए दोस्तों, त्रिपिटक मोस्ट इंपॉर्टेंट बौद्ध धर्म में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। इनके तीन खंड हैं, इनके नाम जरूर ध्यान रखेंगे, सुत्त पिटक और विनय पिटक और अभिधम्म पिटक, ताकि क्वेश्चन का ट्रेंड अगर बदल दिया जाए कि निम्न में से कौन सा त्रिपिटक का भाग नहीं, आपके पास चार ऑप्शन हो तो आपके क्वेश्चन ना मिस हो और ना ही आपको तुक्का लगाना पड़े। और सबको मिलाकर दोस्तों त्रिपिटक कहा जाता है। लास्ट पॉइंट यहाँ से देखिए, गौतम बुद्ध को एशिया के ज्योतिपुंज यानी कि लाइट ऑफ एशिया के तौर पर भी जाना जाता है। पूरी तरह से आप प्रिपेयर रहेंगे। पीडीएफ के बारे में ऑलरेडी बात हो चुकी है दोस्तों, नया वर्जन पूरी तरह से रेडी है हमारा बिहार एसएससी और Bihar Police Constable का, आरपीएफ कांस्टेबल और एस एग्जाम 2024 का भी रेडी है, एसएससी एल एग्जाम 2024 का भी रेडी है, यूपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम का नया वर्जन पीडीएफ भी पूरी तरह से रेडी कर दिया गया है। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन रखा गया है, टिटनेस से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? करेक्ट आंसर होगा तंत्रिका तंत्र। सुपर टॉपिक है दोस्तों, डायरेक्टली क्वेश्चंस बनते हैं, कौन से रोग से कौन सा अंग शरीर का प्रभावित होता है, तो सब कुछ इस सीट में पूरी तरह से कवर है। आप इसको रिवाइव रखेंगे तो ये टॉपिक्स आपका पूरी तरह से क्लियर रहेगा। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा, टिटनेस से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? करेक्ट आंसर होगा तंत्रिका तंत्र। अब एक तरफ रोगों के नाम दिए गए, दूसरी तरफ प्रभावित अंग के नाम। सबसे पहले पोलियो से बात की जाए दोस्तों तो इससे शरीर का गला प्रभावित होता है, रीढ़ प्रभावित होती है और नाड़ी प्रभावित होती है। चेचक नामक रोग से बात की जाए तो संपूर्ण शरीर प्रभावित होता है और छोटी माता नामक रोग से भी संपूर्ण शरीर प्रभावित होता है। पीलिया से बात की जाए दोस्तों तो यकृत प्रभावित होता है और रेबीज नामक रोग से तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है। सब कुछ पूरी तरह से आप रिवाइज रखेंगे। आगे बढ़िएगा, क्या है दोस्तों टिटनेस, तो टिटनेस से बात की जाए तो तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है, हैजा नामक रोग से आंत प्रभावित होता है और टाइफाइड से भी आंत प्रभावित होता है। क्षय रोग जिसे टीबी के नाम से जानते हैं, फेफड़ा प्रभावित होता है। डिप्थीरिया नामक रोग से श्वास नली प्रभावित होता है। काली खांसी से श्वसन तंत्र प्रभावित होता है। निमोनिया से दोस्तों फेफड़ा प्रभावित होता है। कुष्ठ रोग से तंत्रिका तंत्र त्वचा। पूरी तरह से दोस्तों आप क्लियर रहेंगे। बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन रखा गया है, जेनेटिक कोड की खोज किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा हरगोविंद खुराना ने। यहाँ से तीन सीटें आपकी पीडीएफ में लगाई गई हैं, एक आपका फिजिक्स से, महत्वपूर्ण यंत्रों से, एक आपका केमिस्ट्री से, एक आपका दोस्तों बायो से, जो कि चिकित्सा संबंधी खोज दोस्तों आपका टॉपिक्स है, जिसको हम लोग यहाँ पे कवर करने शुरू कर रहे हैं। क्वेश्चन था हमारा, जेनेटिक कोड की खोज किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा हरगोविंद खुराना ने।
अब एक तरफ दोस्तों आविष्कार और खोज के नाम दे गए हैं, दूसरी तरफ आविष्कारक और खोजकर्ता के नाम दे गए हैं। आपका सुपर टॉप टॉपिक है, कॉन्सेंट्रेट होकर आप लोग इसको सॉल्व करेंगे और रिवाइज जरूर करेंगे। सब कुछ आपके पीडीएफ में पूरी तरह से मेंशन है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इंसुलिन का टीका जिसकी खोज एफ वेटिंग ने की थी। आगे बढ़ेंगे, हृदय परिवर्तन की खोज डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड ने की थी। हैजे का टीका की खोज रॉबर्ट कोच ने की थी। डीडीटी की खोज डॉक्टर पॉल मूलर ने की थी। बेरी बेरी चिकित्सा की खोज दोस्तों आइजक मेन ने की थी। किसने की थी? आइजक मेन ने की थी। आगे बढ़िएगा, अगला आपका क्या है दोस्तों? जेनेटिक कोड, जो हमारा क्वेश्चन था, खोज हरगोविंद खुराना ने की थी। डीएनए इसका पूरा नाम भी ध्यान रखें, डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक अम्ल होता है, जिसकी खोज जेम्स वाटसन तथा क्रिक ने की थी। बैक्टीरिया की खोज ल्यूवेन हाक ने की थी। पेनिसिलिन की खोज सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। रक्त परिवहन या रक्त संचरण की खोज विलियम हार्वे ने की थी। रक्त समूह की खोज कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी। होम्योपैथी के जनक की बात की जाए तो हैनीमैन माने जाते हैं। विटामिन की खोज फंक ने की थी। अब विटामिन ए की बात की जाए तो इसकी खोज मैककोलन एवं एम डेविस ने की थी। सब कुछ पूरी तरह से आप अपडेट रखेंगे। आगे बढ़िएगा, अगला दोस्तों आपका क्या है? विटामिन बी की बात की जाए तो इसकी खोज मैककोलन ने केवल की थी। चेचक का टीका जिसकी खोज एडवर्ड जेनर ने की थी। टीबी की चिकित्सा की खोज रॉबर्ट कोच ने की थी। हाइड्रोफोबिया की चिकित्सा की खोज लुई पाश्चर ने की थी। और मलेरिया की चिकित्सा की खोज दोस्तों डॉक्टर रोनाल्ड रॉस ने की थी। सब कुछ पूरी तरह से आप अपडेट रखेंगे। पीडीएफ के लिए हमारा व्हाट्सअप नंबर लगा हुआ है। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका क्या है दोस्तों, देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन रखा गया है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? करेक्ट आंसर होगा 28 दिसंबर 1885 को। आपका सुपर टॉपिक है, पॉलिटी से भी इंटरलिंक है और दोस्तों हिस्ट्री यानी मॉडर्न हिस्ट्री से भी इंटरलिंक है। क्वेश्चंस की पूरी सीट दोस्तों आपके सामने लगी हुई इस टॉपिक से जितने भी फैक्ट निकलते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना को लेकर सब कुछ पूरी तरह से इसमें कवर किया गया है। आप इसको रिवाइज रखेंगे तो बहुत सारे क्वेश्चंस आपके एक साथ कवर हो जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? करेक्ट आंसर होगा 28 दिसंबर 1885 को। अब ये कि एक फैक्ट दोस्तों ए टू जेड आप लोग कवर करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885 को बम्बई, जिसे वर्तमान मुंबई के नाम से जाना जाता है, के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में की गई थी। इसमें कुल बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। डायरेक्टली क्वेश्चंस बनते हैं, हमारे एक एक कॉन्सेप्ट से कई फैक्ट निकलते हैं, ध्यान रखिएगा। डायरेक्टली क्वेश्चन पूछता है भारतीय संविधान के दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? टोटल बहत्तर। आगे बढ़िएगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जनक तो ए ओ ह्यूम है। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष की बात की जाए तो डब्ल्यू सी बनर्जी यानी व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। अगला, तत्कालीन वायसराय यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय तत्कालीन वायसराय तो लॉर्ड डफरिन थे, मोस्ट इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष की बात की जाए तो एनी बेसेंट थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो मल्लिकार्जुन खड़गे हैं, ये भी आप लोग अपडेट रखेंगे। अब चलिए कुछ और यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें आप दोस्तों कलेक्ट कीजिए। देखिएगा, पहला पॉइंट है 1924 के बेलगाम, जो कि कर्नाटक में पड़ता है, में हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता महात्मा गांधी के द्वारा की गई थी। महात्मा गांधी केवल एक बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। पूरी तरह से आप प्रिपेयर रहेंगे। नेक्स्ट, इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन तत्कालीन पंजाब प्रांत की राजधानी लाहौर में हुआ। इस ऐतिहासिक अधिवेशन में कांग्रेस के पूर्ण स्वराज का घोषणा पत्र तैयार किया गया तथा पूर्ण स्वराज को कांग्रेस का मुख्य लक्ष्य घोषित किया गया। डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है कौन से अधिवेशन में कहाँ पे दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा पूर्ण स्वराज की घोषणा की गई या मांग की गई, प्रस्ताव किया गया, तो इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस का दोस्तों लाहौर अधिवेशन था, ध्यान रखेंगे। और पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा इस अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी। नेक्स्ट पॉइंट, भारत का राष्ट्रगान जनगण मन है, सभी लोग जानते हैं। आगे देखिएगा, जो कि दोस्तों सर्वप्रथम 27 दिसंबर 1911 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था, क्लियर रहेंगे। नेक्स्ट, नरम दल और गरम दल के बीच फूट वर्ष 1907 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में पड़ी थी, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इस अधिवेशन की अध्यक्षता डॉक्टर रासबिहारी घोष ने की थी। अगला पॉइंट देखिएगा इसी के साथ दोस्तों, वर्ष 1916 के लखनऊ अधिवेशन में तिलक और एनी बेसेंट के प्रयासों से यह दोनों दल पुनः एक हुए। कांग्रेस के इस अधिवेशन की अध्यक्षता अंबिकाचरण मजूमदार ने की थी। सब कुछ पूरी तरह से आप क्लियर रखेंगे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, पीडीएफ के लिए हमारा व्हाट्सअप नंबर लगा हुआ है। चलेंगे हम लोग अगले टॉपिक्स की ओर। अगला टॉपिक्स आपका क्या है दोस्तों, देखेंगे। क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? करेक्ट आंसर होगा नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस। अब भारतीय संविधान सभा की स्थापना को लेकर आया है दोस्तों, तो आप जानते हैं यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आपके निकलते हैं। सीट आपके सामने ये टू जेड हम सारी चीज़ें पूरी तरह से कवर करेंगे। एक एक फैक्ट दोस्तों यहाँ पे आपके एग्जाम के लिए सुपर हो सकता है। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा, भारतीय संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? करेक्ट आंसर होगा नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। अब पॉइंट देखिए, पहला पॉइंट है कैबिनेट मिशन की संस्तुतियों के आधार पर भारतीय संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन जुलाई 1946 ईस्वी में किया गया। डायरेक्टली क्वेश्चन बनता है, भारतीय संविधान का दोस्तों जो निर्माण, बैठक या अधिवेशन जो भी पूछा किस समिति के संस्तुतियों के आधार पर, तो कैबिनेट मिशन योजना थी, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, भारतीय संविधान सभा की प्रथम बैठक नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में प्रारंभ हुई। इसी बैठक में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को सर्वसम्मति से अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। नेक्स्ट, भारतीय संविधान सभा की अगली बैठक जो 11 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई थी, इसी बैठक में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। सब कुछ पूरी तरह से क्लियर रखेंगे। अगला, तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत कर संविधान की आधारशिला रखी थी, तो उद्देश्य प्रस्ताव पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा पेश किया गया था। नेक्स्ट, संविधान निर्माण के समय विभिन्न समितियों का गठन किया गया था। आप लोग जानते हैं इसमें प्रारूप समिति मुख्य थी। इस समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, ध्यान रखेंगे। अब चलिए समिति की बात हुई तो बहुत सारी समितियों का गठन किया गया था, उनको आप पूरी तरह से कवर कीजिए। अलग अलग ट्रेंड से क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
संविधान सभा की प्रमुख समितियां, एक तरफ प्रमुख समितियों के नाम है, दूसरी तरफ अध्यक्ष के नाम। सबसे पहले दोस्तों प्रारूप समिति जिनके अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। नेक्स्ट है संघ संविधान समिति जिनके अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। फिर प्रांतीय संविधान समिति जिनके अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। फिर काल कार्य संचालन समिति जिनके अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। फिर मूल अधिकार एवं अल्पसंख्यक समिति जिनके अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। और झंडा समिति के अध्यक्ष जे बी कृपलानी थे। कौन? जे बी कृपलानी। अब यहाँ से कुछ क्वेश्चन आप लोग कवर कीजिए, देखेंगे आप लोग दोस्तों क्वेश्चन क्या क्या है आपका। एक मिनट दोस्तों, क्वेश्चन आपका है पहला पॉइंट, संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को बनकर तैयार हो गया, यानी प्रथम बैठक 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई थी और तैयार कब हुआ? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, और इसी दिन इसे अंगीकृत यानी कि पारित किया गया। नेक्स्ट, संविधान सभा की अंतिम जो बैठक हुई थी 24 जनवरी उन्नीस सौ पचास, ध्यान रखेंगे कब हुई थी, और इसी दिन संविधान सभा द्वारा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का प्रथम राष्ट्रपति निर्वाचित किया गया। नेक्स्ट, मूल संविधान में बात की जाए तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बाईस भाग तथा आठ अनुसूचियां थी। नेक्स्ट पॉइंट, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भारतीय संविधान के जनक के रूप में जाना जाता है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। पीडीएफ के लिए हमारा व्हाट्सएप नंबर लगा हुआ है। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले टॉपिक्स की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन रखा गया है, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाले बिहार के प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो डॉक्टर रामधारी सिंह थे। स्टेटिक जीके का पोर्शन है आपके Bihar special से, सीट आपके सामने लगी हुई है, यानी स्टेटिक जीके के दोस्तों क्वेश्चंस को हम लोग एक साल एक साथ सॉल्व करना शुरू करते हैं। चलिए, क्वेश्चन क्या था हमारा, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाले बिहार के प्रथम व्यक्ति कौन थे? डॉक्टर रामधारी सिंह। अब Bihar special का जो स्टेटिक जीके का पोर्शन है आपका, उसको दोस्तों आप लोग कवर करना शुरू कीजिए। पहला क्वेश्चन है, बिहार में किसने फाग राग का सृजन किया था? तो महाराजा नवल किशोर सिंह ने। नेक्स्ट, बिहार में सर्वाधिक गंधक का उत्पादन किस जिले में होता है? तो रोहतास में। अगला है, बिहार में किस स्थान पर महावीर स्वामी का जन्म हुआ था? तो एक कुंडग्राम वैशाली में हुआ था। अगला, भगवान महावीर का देहावसान बिहार में कहाँ पर हुआ था? तो पावापुरी में। सब कुछ पूरी तरह से आप क्लियर रखेंगे। नेक्स्ट, दिल्ली की राजगद्दी पर बैठने वाला पहला बिहारी शासक कौन था? तो शेरशाह सूरी थे। नेक्स्ट, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाले बिहार के पहले व्यक्ति कौन थे? तो डॉक्टर रामधारी सिंह थे। नेक्स्ट, बिहार में किस स्थान पर महात्मा गांधी ने सत्याग्रह किया था? तो चंपारण सुपर क्वेश्चन आपका है। और बिहार में पहला दूरदर्शन केंद्र कब स्थापित किया गया? तो उन्नीस सौ अठहत्तर में किया गया था। सब कुछ पूरी तरह से आप क्लियर रखेंगे। आगे बढ़िएगा। अगला क्वेश्चन आपका क्या है दोस्तों, बिहार के किस शहर में पहला दूरदर्शन केंद्र स्थापित किया गया? तो मुजफ्फरपुर में। नेक्स्ट, बिहार में प्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री कौन चुने गए थे? महामाया प्रसाद सिन्हा। नेक्स्ट, वास्तुकार महागोविंद किस शासक के दरबार में रहते थे? बिंबिसार के। और प्रथम बौद्ध संगीत का आयोजन कब हुआ था? तो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। नेक्स्ट, प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ पर हुआ था? तो राजगृह में। नेक्स्ट, मगध राज्य का प्रारंभ किसने किया था? तो बृहद्रथ ने। और जरासंध के पिता का नाम तो बृहद्रथ था। नेक्स्ट, बिहार के किस स्थान पर भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? तो बोध गया में। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन है नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किस काल में हुई थी? तो गुप्त काल में। अगला, किस शासक के प्रयासों से नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी? तो कुमार गुप्त प्रथम के। अगला, बिहार की यात्रा करने वाला प्रथम यात्री कौन था? तो मेगस्थनीज थे। और बिहार का प्रथम स्टेडियम कौन सा? तो मोइनुल हक स्टेडियम है जो कि पटना में पड़ता है। सारे क्वेश्चंस को दोस्तों आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रखेंगे। आगे बढ़िएगा, अगला क्वेश्चन आपका क्या है? बिहार में पटना संग्रहालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो उन्नीस सौ सत्रह में। नेक्स्ट, बिहार राज्य का नवादा संग्रहालय की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में। बिहार की चक्रवर्ती देवी, सुपर क्वेश्चन है, किस शैली की प्रमुख चित्रकार थी? तो मंजूषा शैली की। और बिहार में कला भवन कहाँ पर स्थित है? पूर्णिया में। आगे बढ़िएगा, मिथिला संस्कृत विद्यापीठ की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में। नेक्स्ट, भूपेंद्र नारायण मंडल विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थापित है? मधेपुरा में। अगला, बिहार में महात्मा गांधी सेतु किस नदी पर बना हुआ है? तो गंगा नदी पर। और देश का सबसे बड़ा पशु मेला किस राज्य में लगता है? तो बिहार में। सब कुछ पूरी तरह से आप अपडेट रखेंगे। ये Bihar special का स्टेटिक पोर्शन था जिसको हम लोगों ने कवर किए। आगे बढ़ेंगे हम लोग दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक्स की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन रखा गया है, कुचिपुड़ी किस राज्य का प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है? करेक्ट आंसर होगा आंध्र प्रदेश का। क्वेश्चन कहाँ से आएगा दोस्तों? क्लासिकल डांस, जो हमारे भारत के दोस्तों आठ शास्त्रीय नृत्य हैं। आपका सुपर टॉपिक्स है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चंस आपके एग्जाम में कंटिन्यू बनते हैं, तो सब कुछ इस टॉपिक से जितने भी फैक्ट निकलते हैं, जितने ट्रेंड से पूछे जाते हैं, सब कुछ हमारे द्वारा पूरी तरह से इस सीट में कवर कर लिया गया है। आप इसको रिवाइज रखते हैं तो सारे क्वेश्चंस आपके एक साथ कवर रहेंगे। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा, कुचिपुड़ी किस राज्य का प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है? करेक्ट आंसर होगा आंध्र प्रदेश का। अब एक तरफ पहले हम लोग शास्त्रीय नृत्य को कवर करते हैं, यानी लोकेशन को, पुनः हर ट्रेंड को कवर करेंगे। अब एक तरफ शास्त्रीय नृत्य के नाम दिए गए हैं, दूसरी तरफ संबंधित राज्य के नाम दिए गए हैं। सबसे पहले बात करें दोस्तों तो भरतनाट्यम ये कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? तमिलनाडु का। उसके बाद मोहिनीअट्टम और कथकली एक साथ देखेंगे क्योंकि दोनों के दोनों दोस्तों केरल के शास्त्रीय नृत्य हैं। अगला है मणिपुरी, जो कि मणिपुर राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। कहाँ का? मणिपुर राज्य का। आगे बढ़िएगा, अगला क्या है दोस्तों हमारा? ओडिसी, जो कि ओडिशा का शास्त्रीय नृत्य है। कुचिपुड़ी दोस्तों आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। सत्रिया आपका असम का शास्त्रीय नृत्य है। और कथक दोस्तों उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। ये आपके दोस्तों लोकेशन से थे जो कि डायरेक्टली पूछे जाते हैं। अब जितने ट्रेंड से दोस्तों यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं आप उनको पूरी तरह से कवर कीजिए, ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारा। शुरू करते हैं दोस्तों हम लोग भरतनाट्यम से। पहला पॉइंट है, भारत का सबसे पुराना शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? तो भरतनाट्यम है। नेक्स्ट, किस शास्त्रीय नृत्य को भारत के भारत भारत के अन्य शास्त्रीय नृत्यों की जननी माना जाता है? तो भी भरतनाट्यम ही है। अब अगला पॉइंट देखिएगा, भरतनाट्यम से संबंधित कलाकार की बात की जाए तो सबसे पहले महिला कलाकार यामिनी कृष्णमूर्ति, मृणालिनी साराभाई, मीनाक्षी सुंदरम पिल्लई, बाला सरस्वती, रुक्मणी देवी अरुंडेल, अलरवेलवल्ली, पद्मा सुब्रमण्यम, विजयंती माला और लीला सैमसन। आगे बढ़िएगा, भरतनाट्यम से संबंधित पुरुष कलाकार देखेंगे तो रेवंत साराभाई, सी बी चंद्रशेखर, उदय शंकर और विजय माधवन। अब कथकली आप कवर कीजिए दोस्तों। कथकली कहाँ का है? तो केरल का शास्त्रीय नृत्य है। पहला क्वेश्चन यहाँ से जो निकलता है, किस शास्त्रीय नृत्य में मुखौटे का प्रयोग किया जाता है? तो कथकली है। अब कथकली से संबंधित कलाकार देखेंगे तो गोपीनाथ हैं, रागिनी देवी हैं, उसके बाद में दोस्तों उदय शंकर हैं, शिवरामन है और माधवन आनंद है। पांच नाम आप लोग यहाँ से ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला आपका क्या दोस्तों? कथक है। क्या है? कथक है। कथक से बात की जाए कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? उत्तर प्रदेश का। जयपुर घराना, लखनऊ घराना, वाराणसी घराना। डायरेक्टली ध्यान दीजिएगा किस नृत्य शैली के प्रमुख घराने हैं तो कथक के, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब कथक नृत्य के कलाकार देखिए तो बिरजू महाराज, शंभू महाराज, बैजनाथ प्रसाद, लच्छू महाराज, सुंदर प्रसाद, सितारा देवी, गौरी शंकर, गोपी कृष्ण और हजारी अग्रवाल। इतना नाम यहाँ से ध्यान रखेंगे। कुचिपुड़ी नृत्य कलाकार देखेंगे तो लक्ष्मी नारायण शास्त्री, राजा और राधा रेड्डी, यामिनी कृष्णमूर्ति, मंजू भार्गवी, यामिनी रेड्डी और भावना रेड्डी। थोड़ा सा नोट देखिए दोस्तों, यामिनी कृष्णमूर्ति का संबंध भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी दोनों शास्त्रीय नृत्य से है, ध्यान रखेंगे। मोहिनीअट्टम देखिए जो कि केरल का शास्त्रीय नृत्य है, तो पहला क्वेश्चन जो यहाँ से बनता है कि मोहिनीअट्टम किस हिंदू देवता से संबंधित है, तो भगवान विष्णु से। आगे बढ़ेगा, मोहिनीअट्टम से संबंधित कलाकार देखेंगे तो हेमा मालिनी है, कनक रेले है, सुनंदा नायर है, पल्लवी कृष्णन है व राधा दत्तीपति है। नेक्स्ट ओडिसी नृत्य कलाकार देखेंगे तो सोनल मानसिंह है, केलुचरण मोहपात्रा है, चित्रा कृष्णमूर्ति है और शर्मिला मुखर्जी हैं। लास्ट है सत्रिय नृत्य कलाकार तो सुनील कोठारी और जतिन गोस्वामी, दो नाम आप यहाँ से ध्यान रखेंगे। ये टॉपिक्स आपका पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। पीडीएफ के लिए दोस्तों ये हमारा व्हाट्सअप नंबर लगा है। बढ़ेंगे हम लोग अगले टॉपिक्स की ओर। अगला क्वेश्चन क्या दोस्तों हमारा देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन रखा गया है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व झांसी से किसने किया था? करेक्ट आंसर होगा रानी लक्ष्मीबाई ने। कहाँ से क्वेश्चन आ गया दोस्तों? अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति से रिलेटेड आपका सुपर टॉपिक्स है। बहुत सारे फैक्ट यहाँ से आपके एग्जाम के निकलते हैं जो कि आपके एग्जाम्स में कंटिन्यू पूछे जाते हैं। सब कुछ इस सीट में पूरी तरह से कवर है, आप इसको दोस्तों रिवाइज रखेंगे। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन था हमारा अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व झांसी से किसने किया था? करेक्ट आंसर होगा रानी लक्ष्मीबाई ने। अब ये टू जेड आप लोग सारे फैक्ट कवर कीजिए। पहला पॉइंट है उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन, जहाँ जहाँ पे डेट मेंशन करते हैं आप प्रिपेयर रहिएगा। क्या है उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को मंगल पांडे, आप जानते हैं इनका नाम इनके साथ जुड़ा हुआ है, नामक एक सैनिक ने बैरकपुर में गाय की चर्बी मिले कारतूसों को मुंह से काटने से स्पष्ट मना कर दिया। फलस्वरूप उन्हें गिरफ्तार कर आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी दे दी गई। नेक्स्ट पॉइंट है मंगल पांडे का संबंध बताई जाए बताया जाए दोस्तों तो चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री यानी चौंतीसवीं बटालियन के सिपाही थे। क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाता है। अगला पॉइंट दस मई अठारह सौ सत्तावन, ये डेट जरूर ध्यान रखेंगे। कहाँ से? तो मेरठ से, यानी कि मेरठ की पैदल टुकड़ी ट्वेंटी नाइन से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति की शुरुआत हुई थी। अठारह सौ ईस्वी की क्रांति के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड कैनिंग थे, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। अब आगे बढ़िए, जहां से दोस्तों ज्यादा क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछे जाते हैं उनको आप लोग पूरी तरह से कवर कीजिए। ध्यान दीजिएगा, अठारह सौ सत्ताईस ईस्वी की महान क्रांति के प्रमुख केंद्र और संबंधित नेतृत्वकर्ता। सबसे पहले दिल्ली की बात की जाए तो दिल्ली से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? बहादुर शाह जफर ने किया था और बख्त खान ने दोस्तों सैन्य नेतृत्व किया था। कानपुर से बात की जाए तो नाना साहब ने किया था और दोस्तों तात्या टोपे ने सैन्य नेतृत्व किया था। लखनऊ से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व बेगम हजरत महल ने किया था। झांसी से रानी लक्ष्मीबाई ने किया था। इलाहाबाद से लियाकत अली ने किया था। जगदीशपुर आपका मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा ही, कुंवर सिंह ने किया था। बरेली से दोस्तों खान बहादुर खान ने किया था। फैजाबाद से मौलवी अहमदुल्ला ने किया था और फतेहपुर से दोस्तों अजीमुल्ला ने किया था। सब कुछ पूरी तरह से आप अपडेट रखेंगे। पीडीएफ के लिए हमारा व्हाट्सअप नंबर लगा है। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या दोस्तों हमारा देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन रखा गया है, साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? करेक्ट आंसर होगा सोडियम क्लोराइड। क्या होता है? Sodium chloride. आप जानते हैं डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं सब कुछ। नीला थोथा का रासायनिक नाम क्या है? हजारों बार पूछा गया है। तो इस टॉपिक से जितने क्वेश्चंस निकलते हैं सब कुछ पूरी तरह से कवर है। जनरल साइंस का आपका टॉपिक्स है, आपका सुपर टॉपिक्स है। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा, साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? करेक्ट आंसर होगा सोडियम क्लोराइड। अब एक तरफ व्यापारिक नाम दिया गया, दूसरी तरफ रासायनिक नाम। सबसे पहले खाने का सोडा, इसका रासायनिक नाम सोडियम बाइकार्बोनेट होता है। धावन सोडा का रासायनिक नाम सोडियम कार्बोनेट होता है। कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है और साधारण नमक का सोडियम क्लोराइड। चारों एक साथ दे दिया गया है, कंफ्यूज आप लोग नहीं होंगे। आगे बढ़ते हैं। अगला क्या है दोस्तों आपका? नीला थोथा, जिसका रासायनिक नाम कॉपर सल्फेट होता है। संगमरमर का कैल्शियम कार्बोनेट होता है। सिंदूर का मर्क्यूरिक सल्फाइड होता है। जिप्सम का कैल्शियम सल्फेट होता है। भारी जल का दोस्तों ड्यूटेरियम ऑक्साइड होता है। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका क्या है? बेसबॉल खेल किस मैदान पर खेला जाता है? तो डायमंड में। बहुत सारी सीटें खेल जगह से आपके पीडीएफ में लगाई गई हैं। क्वेश्चन आए हो दोस्तों, जो हमारे खेल हैं कौन से खेल किस मैदान पे या किस फील्ड पे खेले जाते हैं, ये पूछा जा रहा है यहाँ पे। तो सब कुछ इस पीडीएफ से जितने फैक्ट निकलते हैं पूरी तरह से कवर है, ध्यान देंगे आप लोग। क्वेश्चन था हमारा, बेसबॉल किस मैदान पर खेल किस मैदान पर खेला जाता है? तो डायमंड पर। अब विभिन्न खेल मैदानों के नाम देखने हैं। सबसे पहले आइस हॉकी और स्केटिंग की बात की जाए तो ये रिंग में खेला जाता है। हॉकी और क्रिकेट दोस्तों फील्ड में खेला जाता है। बैडमिंटन कोर्ट में खेला जाता है। एथलेटिक्स आपका ट्रैक में खिलाता है। बेसबॉल दोस्तों ये डायमंड में खिलाता है। कहाँ पे? डायमंड में। आगे बढ़िएगा। अगला क्या दोस्तों आपका? बॉक्सिंग। बॉक्सिंग कहाँ पे खिलाता है? रिंग में। उसके बाद में फुटबॉल दोस्तों ये फील्ड में खिलाता है। कुश्ती रिंग या एरेना में खिलाता है। वॉलीबॉल फील्ड में। क्रिकेट कभी कभी पिच भी दिया जाता है, ध्यान रखेंगे। हैंडबॉल कोर्ट में खिलाता है। टेनिस भी कोर्ट में खिलाता है और गोल्फ गोल्फ कोर्स में खिलाता है। सब कुछ पूरी तरह से आप अपडेट रखेंगे। पीडीएफ के लिए हमारा व्हाट्सएप नंबर है। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन आपका क्या है, किताबुल हिंद के लेखक कौन है? तो अलबरूनी। स्टेटिक जीके से क्वेश्चन आ गया है दोस्तों, टॉपिक आपका आया हुआ है, क्वेश्चंस आपके सामने मोस्ट नंबर लगे हुए हैं। इसमें स्टडी जीके के आपके जितने भी टॉपिक्स हैं, चाहे हिस्ट्री हो, चाहे पॉलिटी हो, जियोग्राफी, इकोनॉमिक्स, पूरा मिसलेनियस और जनरल साइंस, इनके जो मोस्ट क्वेश्चंस निकलते हैं आपके सभी वन एग्जाम्स में कंटिन्यू पूछे जाते हैं, रिपीट होते रहते हैं। उन प्रश्नों का यहाँ पे कलेक्शन किया गया है। एक एक क्वेश्चन आप लोग कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा, किताबुल हिंद के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर होगा अलबरूनी। पहला क्वेश्चन देखिएगा, अद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन थे? शंकराचार्य। नेक्स्ट, हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? गुलबदन बेगम ने। शेरशाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? सासाराम बिहार में। अकबरनामा की रचना किसने की थी? अबुल फजल ने। नेक्स्ट, खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? गुरु गोविंद सिंह ने। भारत में मनसबदारी प्रथा किसने प्रारंभ की? अकबर ने। सहायक संधि किसने लागू की थी? लॉर्ड वेलेजली ने। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट किसने लागू किया? लॉर्ड लिटन ने। दस मई अठारह सौ सत्तावन हम लोग देख चुके हैं कोई सिपाही विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ था? मेरठ से। आगे बढ़िएगा। अगला क्वेश्चन आपका क्या दोस्तों, सत्यार्थ प्रकाश किसकी कृति है? स्वामी दयानंद सरस्वती की। तत्वबोधिनी सभा के संस्थापक कौन थे? देवेंद्र नाथ टैगोर। अभिनव भारत के संस्थापक कौन थे? B D Savarkar. Ganpati एवं शिवाजी उत्सव किसने प्रारंभ किया? बाल गंगाधर तिलक ने। इडुक्की परियोजना किस नदी पर संचालित है? पेरियार नदी। ओजोन परत किस मंडल में स्थित है? समताप मंडल। मौसम संबंधी घटनाएं किस मंडल में घटित होती हैं? तो क्षोभ मंडल। नरसिंहम समिति का संबंध किससे? बैंकिंग सुधार से। वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में? तो अनुच्छेद दो सौ अस्सी में। और राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बावन में। दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है? पारसेक है। मनुष्य की आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? तो रेटिना पर। फीफा विश्व कप सबसे ज्यादा बार किसने जीता है? ब्राजील ने। भारत का कौन सा राज्य बांग्लादेश से तीनों ओर से घिरा हुआ है? तो त्रिपुरा है। कौन सा राज्य है? त्रिपुरा है। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। आगे बढ़िएगा। क्वेश्चन है आपका, डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल से। मीराबाई चानू किस खेल से संबंधित है? भारोत्तोलन से। राष्ट्रीय खेल दिवस की स्थिति कौन आता है? उनतीस अगस्त को। किताबुल हिंद के लेखक कौन है? अलबरूनी। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का संबंध किससे? राष्ट्रपति शासन से। संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई? तो अनुच्छेद उन्नीस है। किस शासक के द्वारा विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई? धर्मपाल के द्वारा। लंदन किस नदी के किनारे बसा है? टेम्स नदी के किनारे। विश्व जनसंख्या दिवस की स्थिति कौन आता है? ग्यारह जुलाई को। जूट उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? प्रथम स्थान है। भारत के किस राज्य में लोसांग त्यौहार मनाया जाता है? तो सिक्किम में। नेक्स्ट, महान्यायाधीश की नियुक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत की जाती है दोस्तों? तो अनुच्छेद सेवेंटी सिक्स। और कोल्हापुर किस नदी के तट पर स्थित है? पंचगंगा। पूरी तरह से आप अपडेट रहेंगे। आगे बढ़िएगा। क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद में संसद के संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान है? तो अनुच्छेद एक सौ आठ है। नेक्स्ट, संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई? तो अनुच्छेद एक सौ दस में। अगला, किस अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्र के पास अवशिष्ट शक्तियां? तो अनुच्छेद दो सौ अड़तालीस है। नेक्स्ट, वित्त आयोग का गठन संविधान के किस अनुच्छेद में? दो सौ अस्सी में। नेक्स्ट, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की प्रेरणा किस देश के संविधान से ली गई? ऑस्ट्रेलिया से। किस अनुच्छेद में मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो अनुच्छेद पचहत्तर है। और लास्ट क्वेश्चन है हमारा, पुलिस व्यवस्था किस सूची का विषय? करेक्ट आंसर होगा राज्य सूची का। किस सूची का? राज्य सूची का। तो यह था दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यू।
क्विज के प्रश्न जिनको हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दी जाने वाली सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोज़ में। Thanks for watching.